हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल jiwan ke rang Nidhi ke sang में। फ्रेंड्स, हमारे हिंदू धर्म के अनुसार ईश्वर से प्रार्थना का ज़रिया हमारी पूजा पाठ को ही बताया गया है। तो फ्रेंड्स, पूजा पाठ में हमारी पूजा तभी शुरू होती है जब हम एक दीपक को प्रज्वलित करते हैं। दीपक को प्रज्वलित करते हैं तो उसमें बाती होती है। बाती दो तरह की हम सभी जानते हैं, एक होती है लंबी बाती, एक होती है गोल बाती। लेकिन चाहे हम दिए में घी यूज़ करें या तेल यूज़ करें, फ्रेंड्स थोड़ा ना थोड़ा घी या तेल रह ही जाता है इन बातियों के प्रयोग से। और ठंड में तो खासकर ज़्यादा थोड़ा सा घी वेस्ट भी जाता है क्योंकि वो इनमें चिपका ही रह जाता है, जलता ही नहीं है। पर फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसी बाती लेकर आई हूँ कि इस बाती के यूज़ में जब हम इस बाती से दिया जलाएंगे तो इस बाती में चाहे हम तेल यूज़ करें या घी यूज़ करें, ये पूरी की पूरी यूटिलाइज़ हो जाएगी और इसमें आपका cotton भी पूरा जल जाता है। तो फ्रेंड्स, इसे कमल बाती कहते हैं और हम तो इसे किफ़ायती बाती कहते हैं क्योंकि इससे हमारा घी या तेल जो भी हमने डाला है वो पूरा यूज़ हो जाता है, वेस्ट नहीं होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं वीडियो।
ये देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए cotton ले ली है मैंने। cotton में आपकी cotton की लेंथ की तर्जनी से हथेली तक होनी चाहिए। आ, तो ये मीडियम साइज़ की बनेगी आपकी हमारी कमल बाती। इसको हमें हल्के हाथ से धीरे-धीरे ले लेना है cotton को। cotton ना तो ज़्यादा मोटा होना चाहिए, मतलब इसकी जो, अ, च-, पतला भी नहीं होना चाहिए और ना ज़्यादा मोटा लेना चाहिए। एक सा लेने से आपकी बाती सही बटेगी। हिंदी में से बट-, बाटी को बटना ही कहते हैं जब हम बाती बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, एक मैं मीडियम साइज़ की बाती बना रही हूँ इसके लिए। तो ये मैंने हल्का हल्का cotton को तोड़ लिया है। एक लंबी cotton, इसकी लेंथ करीब मैंने अपनी तर्जनी से हथेली तक रखी है। अब हम इसे घुमाना शुरू करते हैं। घुमाने से ये होगा कि आपकी cotton एक धागे के रूप में बन जाएगी। इसे घुमाना शुरू करना है तो हमें इसे क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज देखिए मैं क्लॉकवाइज घुमा रही हूँ। इसमें एक तरह का ऐंठन आएगी और ये एक धागे के तरह बन जाएगा। ये सेम प्रोसेस है जैसे आप एक सिंगल लंबी बाती बनाते हैं, उसी का वही सेम प्रोसेस आपको यूज़ करना है और इस तरह आपको घुमाते जाना है। ये पूरी जितनी मैंने cotton ली है उतना आप cotton की लेंथ मैंने इसलिए ली है फ्रेंड्स इतनी कि एक मेरे को मीडियम साइज़ की बाती बनानी थी। आप cotton की लेंथ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
कम रखेंगे तो आपकी बाती छोटी बनेगी, बड़ा रखेंगे तो आपकी बाती बड़ी बनेगी। तो मैंने जो आपको साइज़ बताया वो मीडियम साइज़ की बाती के लिए परफेक्ट रहता है। अब इसे मैं हाथ से थोड़ा सा रब करके इसे पूरी तरह टाइटली, बिल्कुल नीटली इसे हम बाँध देंगे। बाँध देने का मतलब है कि मैं इसे घुमा दूँगी। ये देखिए, दोनों सिरे, यानी कि जो उसका एंड पॉइंट है और जो उसका शुरुआत का पॉइंट है, वो सब अच्छे से गठा हुआ होना चाहिए। ये देखिए फ्रेंड्स, तो इसलिए मैं उसे अच्छी तरह क्लॉकवाइज घुमा रही हूँ। अब क्या करना है, आपके दोनों सिरों को, जो बाती के दोनों सिरे हैं, जो मतलब किनारे हैं, इन दोनों सिरों को बीच से पकड़कर, ये देखिए बीच से पकड़कर फिर मुझे इसे घुमा देना है अच्छी तरह टाइट, ताकि ये धागे के रूप में जैसे मैंने आपको बताया हो जाए। इसे अच्छी तरह टाइट करेंगे, जितना टाइट करेंगे आपकी बाती खुलेगी नहीं और उतनी ही अच्छी बनेगी। तो ये देखिए बाती बिल्कुल अच्छे से बन रही है। फ्रेंड्स, इस तरह की बाती का ये सबसे अच्छा यूटिलाइजेशन, मतलब सबसे अच्छी ये तब होती है। देखिए फ्रेंड्स, ये अब क्या करना है, फिर से दोबारा वही प्रोसेस कि उसके किनारे को लेकर इस तरह मोड़ना है। अब जो ये बीच वाला हिस्सा है उसको हल्के से आपको खोलना है। पहले आप क्या कर रहे थे, हमेशा क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज घुमा रहे थे। अब इस बीच वाले हिस्से को आपको एंटी क्लॉकवाइज करना है। पहले आपने क्लॉकवाइज किया, अब एंटी क्लॉकवाइज। अब एंटी क्लॉकवाइज जैसे ही आप इसे टिल्ट करेंगे, घुमाएंगे, ये देखिए, तो ये आपके चार हिस्से बन जाएंगे। अब इसमें से आप एनी वन, कोई भी एक हिस्से में को बाती के यूज, मतलब बाती उसको आप जलाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। आप ऐसे रख के जला सकते हैं, और आपको बड़ा हिस्सा चाहिए तो आप ऐसे रख के जला सकते हैं। तो आप इसमें ये फ़ायदा है कि आप कैसे भी रख कर साइड, जो भी ये बाती है आप कैसे भी रख कर जला सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, अब मैं आपको इसे जला कर दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, ये मैंने दिए में बाती ले ली है। मैं आपको ये प्रूफ दिखाना चाहती हूँ कि इसे मैंने ये देखिए रख लिया है। अब मैं इसे तेल डालकर जलाकर दिखाऊंगी। आपको ये प्रूफ दिखाना चाहती हूँ, दिखाऊंगी फ्रेंड्स कि ये देखिए मैंने जला ली बाती। अब ये इसमें पूरा घी और तेल, अब मैंने घी तो लिया नहीं है, तेल लिया है। तो देखिए इसमें तेल कैसे पूरा यूज़ हो जाएगा। ये देखिए अभी मैंने दिया जला दिया है।
अभी जल रहा है, आप देखिए।
ये देखिए फ्रेंड्स, जो मैंने अभी आपको भरा हुआ तेल दिखाया था, जैसे कि ये यहाँ से ये निशान ब्लैक ब्लैक आप देख पा रहे हैं, यहाँ तक इसमें तेल भरा था। तो तेल इस बाती में पूरा जल चुका है। और इस बाती की सबसे बड़ी बात यही है कि इसमें पूरा तेल और घी यूज़ हो जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है, मतलब वेस्ट नहीं जाता है। और ये पूरी बाती cotton पूरा जल जाएगा, cotton भी वेस्ट नहीं होगा। ये देखिए फ्रेंड्स, पास से मैं भी आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, इसमें चार हिस्से थे, तो इसके एक और ये दूसरा हिस्सा जल रहा है। ये देखिए पास से, ये तेल पूरा यूज़ हो चुका है। तो बहुत ही किफ़ायती बाती है फ्रेंड्स ये, आप ज़रूर बनाइए। और एक बार अगर आप बनाने लगे ना तो आपको फिर यही बाती अच्छी लगेगी, क्योंकि इसमें ये सारी चीज़ें यूज हो जाती है। और देखिए, देखते ही देखते ये तीसरी बाती भी इसने पकड़ ली है, अच्छी तरह जल जाता है। तो हमारी आस्था के साथ साथ हमारी आस्था के साथ ये दीपक, ये जोत जो है वो साथ साथ हमारे जेब पर भी उसका असर नहीं पड़ता है, मैं ये कह सकती हूँ, क्योंकि आपने जितना घी तेल जलाया वो पूरा ही जल गया। ये देखिए, ये पूरा मैं आपको इसलिए पूरा वीडियो दिखा रही हूँ प्रूफ के लिए कि ये बाती जो है वो पूरी तरह जल जाती है। इसमें cotton भी आपका पूरा यूज़ हो जाता है और आपका तेल भी यूज़ हो जाता है, घी भी यूज़ हो जाता है, मतलब जो भी आपने डाला है। जबकि अदर बातीज़ में क्या होता है तो cotton थोड़ा सा रह जाता है। आइदर आप लंबी बाती बना लीजिए या आप छोटी बाती बना लीजिए। तो ये देखिए पूरा जल रहा है, पूरा यूज़ हो रहा है। अब चार हिस्से थे इसके, तीन जल चुके हैं और बस ये देखिए, बिल्कुल मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। पूरा इस्तेमाल है घी का, तेल का और cotton का। तो जब हम भारतीयों की आदत ये होती भी है कि कोई भी हम लोग को शुरू से सिखाया जाता है कि वेस्ट नहीं करना है सामान, मिडिल क्लास फैमिलीज़ में खासकर। तो बड़ी खुशी होती है कि हाँ भाई, हमारा घी तेल जो हमने पूजा पाठ में लगाया या जहाँ भी जो लगाया वो अच्छे से यूज़ हो रहा है, वेस्ट नहीं जा रहा है। तो उसके लिए ये बात ही बिल्कुल परफेक्ट एग्जाम्पल है। ये देखिए फ्रेंड्स, पूरी जल गई है आपकी ये बाती। ये, और इसमें एक भी ना तेल बचा है और ना ही आपकी बाती बची है फ्रेंड्स।
ये दिया बढ़ गया है, ये देखिए। तो मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, हालांकि इसमें अभी धुआं है और ये थोड़ा सा हॉट है, तो मैं इसके पास ले जाती हूँ। ये देखिए, ये आपको लग रहा होगा ये शाइनी शाइनी जो है ये तेल नहीं है, ये पेंट है। तो पूरा यूटिलाइज हो गया है ये आपका तेल। ये देखिए बिल्कुल सूखा है ये। तो फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, और इस तरह बाती आप भी बनाइए और मेरे साथ कमेंट में, कमेंट सेक्शन में शेयर करिए। अच्छा लगता है तो दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं और आप मेरे नए सब्सक्राइबर हैं तो बेल आइकन को मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन को प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So thank you friends.